Good morning friends, welcome to Trending Pradesh. दोस्तों, यदि आप जेपीएससी जेएसएससी के एस्पायरेंट हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर इन एग्जामिनेशन के लिए खासकर झारखंड का जो सेक्शन है इसके लिए हर तरह का स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाता है। जो भी लेक्चर्स हैं उसका पीडीएफ फाइल telegram में दे दिया जाता है और जिन टॉपिक्स पर लेक्चर बनाया जाता है उन पर क्विज सेशन भी ऑर्गेनाइज कराया जाता है telegram में ही। तो यूट्यूब चैनल और telegram दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं। आज मैं आपको दो डैम के बारे में बताने वाला हूँ और इन डैम्स की चर्चा इसलिए की जा रही है क्योंकि आपने देखा होगा जब भी आप डैम घूमने जाते होंगे तो पक्षियों की झुंड खासकर ठंड के दिनों में देखने को मिलती होंगी आप लोगों को। तो ये जो पक्षियां हैं ये काफ़ी सैकड़ों हजारों किलोमीटर दूर सफ़र करके आती हैं विदेशों से, ऑस्ट्रेलिया, चाइना, पाकिस्तान। तो ये जो है खासकर तिलैया डैम और हजारीबाग का छड़वा डैम इसके लिए फेमस है। तो इसी दो डैम की यहाँ पर बात की जा रही है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे आप ध्यान से देखिए। ओके, देखिए तिलैया डैम और छड़वा डैम में प्रवासी पक्षियों का आगमन, प्रवासी पक्षियों का प्रवासी पक्षी बोला जाता है जो कि एक्चुअली विदेशों के लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं तिलैया डैम के बारे में। ओके, ये वहीं का पिक है, आप इसे देख सकते हैं। तो सात समंदर पार जनरली रिफर किया जाता है विदेशों के लिए। तो हजारों मील की दूरी तय कर विदेशी पक्षी करीब पंद्रह दिन पहले पहुंच चुके हैं। एक्चुअली इसका जो डेट है ठंड के दिनों में पंद्रह बीस नवंबर होता है, लेकिन इस बार क्या है कि ये नवंबर के फर्स्ट वीक में ही देखने को मिल जा रही हैं। तो समय पूर्व आगमन से विदेशी मेहमानों के संरक्षण एवं सुरक्षा एक चिंता का विषय तो है, लेकिन वन विभाग के द्वारा इनकी सुरक्षा को लेकर पूरी सख्ती बरती जा रही है। जानकारी के अनुसार तिलैया डैम के रिजर्व क्षेत्र में हर वर्ष ठंड के एहसास के साथ ही विदेशी पक्षियों का आगमन होता है। यहाँ विदेशी पक्षी अमूमन 15 से 20 नवंबर के बाद आते हैं, पर इस बार इन्हें नवंबर महीने की शुरुआत से ही देखा जा रहा है। ओके, तो ये जो खासकर है कोटवार डी गांव, इसके पास डैम के किनारे हजारों की संख्या में विदेशी पक्षी आप देख सकते हैं। इनमें चाइना व लद्दाख क्षेत्र से आने वाले gadwall, common pochard, honey buzzard के अलावा यूरोपियन क्षेत्र से आने वाली प्रजातियां भी शामिल हैं। ठीक है, तो ये शामिल थे, ये पिछले बार का है। ठीक है, और इस बार जो देखने को मिल रही है पूर्व के वर्षों में बार बार ये जो है headed geese, northern pheasant, common pochard, tufted duck इस बार देखे गए हैं। ओके, ये पक्षी लद्दाख, मंगोलिया, चाइना, पाकिस्तान के अलावा यूरोपियन क्षेत्र से आते हैं। तो ज़्यादातर वैसे तो बहुत सारे आ, स्पेसिस हैं इनके, लेकिन खासकर ये जो प्रजाति हैं ये खासकर देखने को यहाँ पर मिलती हैं। हर वर्ष इनका आगमन 15 से 20 नवंबर के बाद होता है और ये मार्च अप्रैल तक रहते हैं जनरली। इस बार ये पहले आए हैं। इनका आगमन कई बार मौसम पर डिपेंड करता है। जनवरी में इनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तिलैया डैम को वर्ष 2017 में International Union for Conservation of Nature ने इम्पॉर्टेंट बर्ड एरिया के रूप में चिन्हित भी किया है। ओके, इसलिए ये खासकर प्रवासी पक्षियों के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। इसके बावजूद यहाँ कैचमेंट एरिया को निर्माण कार्य के लिए प्रभावित करने के साथ ही मानव दखल अंदाजी बढ़ रही है। इस वजह से विदेशी पक्षियों का आगमन पहले से कम हो रहा है। दखल अंदाजी मतलब कि आ, जो इसका एरिया रिजर्व एरिया है, पब्लिक यहाँ पर चले जा रहे हैं और जो पक्षी हैं इनफैक्ट शिकार भी किए जा रहे हैं, तो इस तरह का जो फैक्टर है इसको इफेक्ट कर रहा है। पहले करीब 30 से पैंतीस हज़ार की संख्या में ये जो पक्षियां हैं अलग-अलग झुंड में दिख जाते थे, पर आज इनकी संख्या कुछ हज़ार में सिमट गई हैं। कुछ लोग तो इनका शिकार भी करते हैं जो पूरी तरह गैर कानूनी है। जिला पर्यटन समिति ने डैम के किनारे वॉच टावर बनाने की स्वीकृति दी है। दो वॉच टावर बनाने के लिए जगह चिन्हित किया जा रहा है। ओके, इस वॉच टावर से आम लोग विदेशी पक्षी या डैम की सुंदरता का दीदार कर सकेंगे। वॉच टावर बनने से विभाग के कर्मी भी शिकारियों पर निगरानी रखेंगे। नेचर ट्रेल बनाने का भी प्रस्ताव है। तो थोड़ा सा यहाँ पर हम लोगों ने जाना प्रवासी पक्षियों के बारे में। अभी हम यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं तिलैया डैम के बारे में थोड़ा सा देखिए। Tilaiya Dam was the first of the four multi-purpose dams included in the first phase of Damodar Valley Corporation. Okay, ये कोडरमा में है और बड़ाकर रिवर में है। At Tilaiya in Koderma district in the Indian state of Jharkhand and open in 1953। अब यहाँ पर बात करते हैं हम लोग हजारीबाग कटकम सांडी मार्ग स्थित छड़वा डैम, ये वहाँ का पीक है। तो हजारीबाग कटकम सांडी मार्ग स्थित छड़वा डैम में मेहमान प्रवासी पक्षियों का पहुंचना शुरू हो गया है। जिस तरह से तिलैया डैम इंपॉर्टेंट है उसी तरह से ये भी इंपॉर्टेंट है। हालांकि तिलैया के रिस्पेक्ट में ये थोड़ा कम अट्रैक्टिव है उन पक्षियों के लिए। डैम हजारीबाग से मात्र पाँच किलोमीटर की दूरी पर है। तीन चार दिनों से डैम में शीतकालीन प्रवासी पक्षी दिखने लगे हैं। हाँ, यहाँ पर ये कि जितने पक्षी हैं वो शीतकालीन पक्षी हैं, खासकर इन्हीं के मौसम में, इसी मौसम में आपको ये सारी पक्षियाँ देखने को मिलेंगी। अभी इनकी संख्या कम है, नवंबर के अंत या दिसंबर के पहले सप्ताह तक डैम में हजारों की संख्या में पक्षी पहुंच जाते हैं। मतलब कि जनवरी में आपको ये हजारों की संख्या में देखने को मिल जाएंगे।
बारह नवंबर तक डैम में red crested pochard, common pochard, bar headed goose, great crested grebe और इंडियन कार्मोरेंट प्रवासी पक्षी देखे गए हैं। तो ये प्रजातियां हैं, नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसलिए इसको रेड मार्क किया गया है, इसे आप याद कर लीजिएगा। प्रवासी जल जलीय पक्षी जलाशय में पूरा दिन बिताते हैं। यहाँ जलीय पादप की जड़, तना व फल और जलाशय के पास के घास में घिरे उनके बीच उनके भोजन है। शाम होने पर ये पक्षी जलाशय से निकलकर पास के जंगल में पेड़ पर आसियाना बनाते हैं। फिर सुबह सूर्योदय के साथ इनका आगमन जलाशय में हो जाता है। ओके, तो ये दो इम्पॉर्टेंट डैम हैं प्रवासी पक्षियों के लिए, खासकर नवंबर, दिसंबर, जनवरी, ये तीन महीने जो है काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। तो इसी समय ये देखने को मिल जाती हैं। आप चाहते होंगे, आपने ध्यान दिया होगा कि झुंड में वैसी पक्षियों को आप देखते होंगे जो जनरली आपको देखने को नहीं मिलती है। तो ये सभी प्रवासी पक्षी हैं और जो इनकी प्रजातियां हैं इसके बारे में मैंने यहाँ पर रेड मार्क करके बता दिया है। इसका जो पीडीएफ है आपको telegram में दे दिया जाएगा और इसका हो सकता है कि क्विज बना के telegram में एक सेशन ऑर्गेनाइज कराया जाए, तो उसे आप अटेम्प्ट कर लें। यूट्यूब और telegram दोनों ही इंपॉर्टेंट, इसलिए दोनों से जुड़ना है। ओके, तो मिलते हैं झारखंड के अगले वीडियो में। धन्यवाद। बस हो गया।